दोस्तों इंडियास गार्ट टेलेंट भारत का वो मंचे जहां पूरा भारत का टेलेंट देखने को मिलता है और टेलेंट के इस महा मंच को चार चांद लगाने आए है इस शो के जजिज शिल्पा शेटी, किरन खेर, पनोज मुन्तशिर और बादशा जी हां दोस्तों इंडि वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आप इंडियास गार्ट टेलेंट शो के फेने तो इस वीडियो को कर दें लाइक तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं होस्ट अर्जुन बिजलानी दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इंडियास गार्ट ट पड़ाई मुंबई इस्कूल माहीम से किये और कालेज की पड़ाई एशार कालेज आफ कामर्स एन एकोनोमेक्स से किये बात करें इनकी एजुकेशन कौलिफिकेशन की तो इन्होंने ग्रेजुएशन किया हुआ है दोस्तो अब बात करते हैं इंडियास गौर्टेलेंट के मोस्ट सीनियर और सफ की फेवरेट जज किरन खेर के बारे में किरन खेर का जनम 14 जून 1952 को बेंगलोर में हुआ 2022 के हिसाब से किरन खेर 69 येर की हो चुकी है दोस्तो अब बात करते हैं इनकी एजुगेशन के बारे में किरन खेर ने अपने स्कूल की पढ़ाई चंदीगर से किये और फिर पंजाब यूनिरस्टी चंदीगर से थेटर से ग्रेजुएशन कंप्लीट किया दोस्तो अब बात करते हैं इनकी एजुगेशन के बारे में मनोच ने अपने स्कूल की पढ़ाई उत्तर परदेश से ही किये और फिर इन्होंने अलाबाद यूनिरस्टी से अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट किये इन्होंने बालीविट मुवीज के लिए के ही हिट गाने लिखे हैं दोस्तो मनोच मुनतशर पहली बार इंडियास गौड टेलेन को जज़ करने आये हैं दोस्तो बालीविट की खुपसूरत एक्ट्रेस शिलपा शेटी का जनम 8 जून 1975 को बेंगलोर करनात का में हुआ और इतनी यंग दिखने वाली शिलपा शेटी 2022 के हिसाब से 46 येर की हो चुकी हैं बात कर इनकी एजुकेशन की तो इन्होंने अपने स्कूल की पढ़ाई स्टी एंथोनीज गर्स हाई स्कूल चेंबर से किये और कॉलेज की पढ़ाई कॉलेज आप मुंबई से किये नमबर 4 बादशा दोस्तो भारत के पापूलर रेपर और सिंगर बादशा का असल नाम अधित्या परतीक सिंग है बादशा का जनम 19 नॉंबर 1985 को न्यू दिली में हुआ और 2022 के हिसाब से ये 36 येर के हो चुके हैं तो दोस्तो ये थे इंडियाज गाट टेलेंट सीजन 9 के जज़ेज और होस्ट की रियल एज और एजुकेशन दोस्तो आपको इनकी रियल एज और एजुकेशन कॉलिफिकेशन के बारे में जानकर कैसा लगा हमें कमेट करके जरूर बताइएगा दोस्तों अगर आप इंडियास गाट टेलेंट शोग के फेन हैं तो इस वीडियो को कर दें लाइक और दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नहीं हैं तो इस चैनल को कर दें सब्सक्राइब और बेला आइकान को प्रेस कर लें